शायद ये ईद भी फीकी ही निकल जाएगी। सरकारी नौकरी मिल जाती तो भाई को भी अच्छी परवरिश दे पाता, पर इस महंगाई में कहाँ जाएं कोचिंग करने।
ईद मुबारक भैया। मैं देख रहा हूँ बहुत दिनों से आप कोचिंग को लेकर बहुत परेशान हो, तो लीजिए मैं आपके लिए कोचिंग ले आया।
कहाँ से लाए इतने सारे पैसे?
भैया आपने जो ईदी दी थी ना।
मतलब तूने ईदी के सारे पैसे मेरी कोचिंग में उड़ा दिए?
नहीं भैया, सारे पैसे नहीं उड़ाए हैं, टेस्टबुक ने हमको ईदी दी है।
मतलब?
मतलब ईद के मौके पे सुपर कोचिंग दे रहा है सभी कोर्सेज पे डिस्काउंट, यानी टेस्टबुक की तरफ से सभी एस्पिरेंट्स को ईदी।
जी हां, इस ईद के मुबारक मौके पर टेस्टबुक लेकर आया है टेस्टबुक की ईदी, जहां पर सभी सुपर कोचिंग पर मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और ऑफर का लाभ उठाइए।
Yeah. Hello guys, once again a very good evening to all of you. Uh, good evening, good evening, good evening. जितने लोग भी हैं यहाँ पे, uh, कुछ मॉर्निंग uh, से ही सेशन uh, मैंने नहीं लिया था क्योंकि OICL का मुझे थोड़ा सा लेट आप लोगों ने इन्फॉर्म किया, मैम भरना या नहीं, हमें कंफ्यूजन हो रहा है टेलीग्राम पे जो मैसेजेस आए, और क्योंकि आज लास्ट डेट है, ट्वेल्थ है, मतलब अभी भी कुछ आवर्स बाकी हैं, आप फॉर्म फिल कर सकते हो, तो ये क्लैरिटी देना था और इसीलिए मैंने ये सेशन रखा है OICL AO का कि हमें फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या है पोस्ट, क्या करें इसके लिए। तो गाइस कुछ चीज़ें हैं इसमें जो समझनी पड़ेंगी। अ, तो मैंने डायरेक्ट यहाँ पे यही खोला है आपका नोटिफिकेशन जो आया था। देखिए कुछ फैक्टर्स जो हम कंसिडर करते हैं, गवर्नमेंट जॉब है, बॉन्ड है, नहीं है, कितना ज़्यादा प्रोबेशन पीरियड है, सैलरी कितनी है, ग्रोथ क्या रहेगी, तो यही सारे कुछ फैक्टर्स हम देखने वाले हैं, राइट। एक बार बस थम्स अप कर दीजिए। ऑडियो वीडियो इज ओके? हाँ, I think it's fine now, या ओके। तो गाइस यहाँ पे oriental insurance company जो है होली ओन्ड बाय गवर्नमेंट है। पहली बात तो ये गवर्नमेंट सेक्टर है, ठीक है। स्केल वन हंड्रेड एओ की पोस्ट के लिए, स्केल वन के लिए आपकी नोटिफिकेशन आई थी। देखिए लास्ट डेट है आज, ये तो मैं पहले ही बता रही हूँ क्यों हमें फिल करना चाहिए, और अभी भी चांस है, अभी भी फिल कर सकते हो, वही प्रोसेस होता है जो आप बाकी फॉर्म्स जो फिल करते हो उसी के लिए। थोड़ा सा डिले हुआ है ये सेशन में, बट uh, काफी लेट से मुझे भी टेलीग्राम पे मैसेजेस आए हैं कि मैम नहीं पता था इसके बारे में, करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्या है, थोड़ा बता दीजिए डिटेल। तो ये सेशन किया जा रहा है। काफी लोग मुझे पता है कि फिल कर चुके होंगे डेफिनेटली, जिन्होंने नोटिफिकेशन देखा था थरली डिटेल में और जो एलिजिबल है, जिनको लगा कि इंटरेस्ट है, ये हम अपॉर्चुनिटी को थोड़ा सा ग्रैब करेंगे और हम पेपर देना चाहेंगे, इसके लिए ट्राई करना चाहेंगे, डेफिनेटली। जिन्हें नहीं पता था या इन्फॉर्मेशन नहीं थी उनके लिए मैं ये बता रही हूँ, ठीक है। तो मैं पहले ही बोल रही हूँ कि आप लोग फिर बोलेंगे कि मैम ये है पुराना है, बट पुराना क्या, मई और जून में एग्जाम है और बारह मतलब आज है ट्वेल्थ, आज इसका लास्ट डेट है ऑनलाइन का, ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग आप कर सकते हो आज, ठीक है। तो वैकेंसीज की बात कर लें तो हंड्रेड है टोटल और अलग अलग डिसिप्लिन में, accounts, actuarial, engineering, IT, medical और लीगल। तो ये आप देख लो, ये डिसिप्लिन वाइज इसकी वैकेंसीज हैं। आपको अपना चेक करना है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। बट यहाँ पे प्रोबेशन रहेगा, ओके, वन ईयर का रहेगा आपकी ज्वाइनिंग से पूरा टोटल वन ईयर का प्रोबेशन है इस जॉब में, ओके। अगर आपको बॉन्ड से प्रॉब्लम है तो शायद आप नहीं फिल करेंगे, इसमें मैं बता दूं बॉन्ड है, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर है, अच्छा है, ओके। सिलेबस तो है ही नहीं, सिलेबस मैं बता दूंगी। और एक और बात, टेक्निकल के लिए जो सिलेबस आप पढ़ते हो ग्रेजुएशन में, पीजी में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, आशीष, वही रहता है, उसमें कुछ और चेंज नहीं होता, ये भी मैं बता दूं, ठीक है। अभी ये देख लो कि यहाँ पे गारंटीड बॉन्ड है, तो आपको एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी कि मिनिमम चार साल के लिए प्रोबेशन को इंक्लूड करते हुए, प्रोबेशन का तो वन ईयर निकल गया, ट्रेनिंग का जो आपका रहेगा, तो फोर इयर्स टोटल आपको रहेंगे। अगर आपने उससे पहले रिजाइन किया, ओके, बॉन्ड के एक्सपायरी से, तो आपको कुछ डैमेजेस पे करने पड़ेंगे। वो हो सकता है आपका वन ईयर का ग्रॉस सैलरी, वन ईयर का पूरा सैलरी आपको देना रहेगा, ठीक है। तो ये बॉन्ड डेफिनेटली है, ओके। प्रोबेशन पीरियड से पहले रिजाइन करने का ये बॉन्ड है और एक अमाउंट भी है यहाँ पर, ठीक है। Candidates resigning from the company during the, अगर आपने प्रोबेशन पीरियड में ही ये किया कि आप रिजाइन कर रहे हैं, ओके, और या तो फिर आपकी सर्विसेज को टर्मिनेट करना पड़ा प्रोबेशन पीरियड के दौरान, ओके, तो you will also pay the salary received plus forty thousand extra rupees देने पड़ेंगे। तो ये कुछ आपके यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स हैं। एमोल्यूमेंट्स अच्छे हैं, इसका पे अगर आप बात करोगे, ग्रोथ बात करोगे, लर्निंग बात करोगे, इंश्योरेंस सेक्टर में अच्छी है, ठीक है। तो अगर आप एमोल्यूमेंट्स की बात करोगे, बेसिक पे ही fifty thousand nine twenty five है, which is very good, fifty thousand nine twenty five. और अगर आप टोटल पे की बात करोगे एक मेट्रोपॉलिटन जगह पे, मेट्रोपॉलिटन सिटी में, तो दिल्ली, बैंगलोर, मुंबई एटी फाइव थाउजेंड रुपीज है। पे इज रियली गुड अगर आप ये देखेंगे, ठीक है। ग्रेजुएशन, ओके, मिनिमम क्वालिफिकेशन जो आपको देखना है, university recognized by government of India, ठीक है, ये तो ठीक है। यहाँ पर क्वालिफिकेशन का जो डेट है वो आप ध्यान दे देना, थर्टी फर्स्ट आपका दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का होना चाहिए। और यहाँ पे आपका अगर 59.99% है तो उसको लेस देन 60 ही मानेंगे, तो 60% आपको रिक्वायर्ड होगा, ओके।
राइट, यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन दिए। अच्छा गाइस, यहाँ पे सिर्फ ये लिखा है सर्टिफिकेट होना चाहिए, प्रूफ ऑफ पासिंग, ओके, ये मेंशन किया गया है, ओके। और हियर, हाँ, यहाँ पे कुछ लिखा 60% का मेंशन है। अकाउंट्स के लिए जैसे बोला बीकॉम, अगर आप बीकॉम करें विद मिनिमम 60% और एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। या फिर एमबीए फाइनेंस किया है, या फिर चार्टेड अकाउंटेंट है, या कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट किया है from the institute of cost. ये देखो ये और और लिखा है, मतलब ये चार कंडीशन अकाउंट्स के लिए फिल करना है अगर आपको डिसिप्लिन अकाउंट्स के लिए, तो आपका बीकॉम भी चलेगा रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से विद 60% मार्क्स। तो मतलब ग्रेजुएट्स देख लो अब आप लोग, हम्म, ठीक है। NICL AO का पोस्टपोन हुआ है, जून के बाद एक्सपेक्ट कर सकते हो आप, थोड़ा सा लेट, ठीक है। क्यों जून के बाद? इलेक्शंस के बाद। अब वो पोस्टपोन ही हुआ था इलेक्शंस की वजह से, तो थोड़ा सा लेट एक्सपेक्ट करो। ओके गाइज, अब कुछ ही आवर्स हैं तो मैं आपको बता रही हूँ, आप एलिजिबल हैं तो आप देख लीजिए यहाँ पर क्या क्या क्राइटेरिया है, ये सब सोच के आपको करना है फिल फॉर्म, ठीक है। तो बीकॉम वाले हैं और या तो फिर आपने अकाउंटेंट पर अकाउंटेंसी पढ़ रखी है। अब ये देख लो, एक्चुरियल के लिए क्या चाहिए, statistics, mathematics, actuarial science, 60% marks और 55% एस सी एस टी, ये तो आपका होता है, ये कैटेगरी वाइज जो आपका रहेगा, ठीक है। ये रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज है परसेंटेज में भी। तो स्टैटिस्टिक्स एक्चुरियल के लिए अगर आपने मैथ्स पढ़ा है, बैचलर डिग्री एक्चुरियल साइंस में, तो ये आप एलिजिबल हैं, या फिर मास्टर्स की डिग्री है, ओके, या फिर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एक्चुरी से आपने कोर्स करके पास किया है, उसमें आप मिनिमम 4 पेपर्स में आपका पासिंग है, तो ये आपके क्राइटेरिया है। इंजीनियर आईटी के लिए BTech, BE, BE BTech in IT या कंप्यूटर साइंस या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन डिसिप्लिन, इसमें भी 60% मार्क्स के साथ, या ME MTech in IT और कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन डिसिप्लिन, या एमसीए किया है विद मिनिमम 60%। इंजीनियर्स देख लीजिए, ठीक है, BTech, BE in automobile, mechanical, electrical, civil, chemical, power, industrial, ये सारी रिक्वायरमेंट्स रहेंगी। और डॉक्टर्स के लिए देखिए गाइस, यहाँ पे इंडिविजुअल अगर आप देख लो और तो आपकी यहाँ पे इसमें दिया गया है आपकी एलिजिबिलिटी, और मतलब इनमें से एक लीगल ग्रेजुएट होना चाहिए लॉ में विद मिनिमम 60%, ठीक है, तो ग्रेजुएट्स के लिए है। अब गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और उन लोगों को, उन कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस देंगे जिनका पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है, तो एक्सपीरियंस वालों को दिया जाएगा uh, बिल्कुल प्रेफरेंस। ऑब्वियसली आप उन्होंने कुछ वर्क किया है अपनी फील्ड में तो उनको प्रेफरेंस देंगे। मैक्सिमम एज 30 इयर्स है, मिनिमम 21 इयर्स। एज रिलैक्सेशन कुछ इस तरीके से है, कैटेगरी वाइज आप देख सकते हो जैसे हर एग्जाम में होता है, ठीक है। अब देखो क्या क्या आपको करना पड़ेगा यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए, ये आपका देखो टाइमिंग, जैसे नॉर्मल बैंक एग्जाम्स होते हैं, इंग्लिश रीजनिंग क्वांट आएगा। मेंस के लिए क्या होगा, इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस, क्वांट और रीजनिंग के अलावा एक और जो आपका स्पेशल स्ट्रीम है उसी से आपकी पूरा पूछेंगे नॉलेज। 40 मार्क्स का जो पेपर है ये आपका जो ग्रेजुएशन में पढ़े हैं बेसिक्स या पोस्ट ग्रेजुएशन में जो भी आपने अपनी फील्ड से रिलेटेड पढ़ा है उसी से रिलेटेड पूछा जाएगा, राइट। और डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी रहेगा लेटर और एसे का। तो गाइस सोच के समझ के आपको मार्क करना है। प्री मेंस इंटरव्यू तीनों स्टेजेस है, मतलब फाइनल सिलेक्शन तक पहुँचने के लिए इसमें भी मेहनत वही लगेगी जो आप बाकी बैंक और इंश्योरेंस के एग्जाम्स के लिए करते हैं। तो जिन लोगों ने भी मुझसे पूछा ये बात कि OICL भरना चाहिए कि नहीं मैम, हमको डिले हो गया, लास्ट डेट है, मॉर्निंग से ही मुझे मैसेजेस भी आ रहे हैं और जब बहुत सारे आए मैसेजेस टेलीग्राम पे तो मैंने सोचा एक सेशन कर ही लेना चाहिए जहाँ पे आपको बता दिया जाए। काफी लोगों ने डिसीजन बना लिया होगा क्योंकि ये नोटिफिकेशन आया था तो यूट्यूब पे हुआ था, टेस्टबुक पे हमने भी बताया था, आपको डिटेल्स भी बताई थी, बट जो कंफ्यूजन है वो नहीं होना चाहिए। देखिए अभी आपके सामने अपॉर्चुनिटी, अगर आपको लगता है कि आप इंश्योरेंस सेक्टर में जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बट बॉन्ड देखते हुए फिर देन आपका क्राइटेरिया जो भी है यहाँ पे मेंशन है, क्योंकि पे पैकेज इज गुड, ग्रोथ भी अच्छी होती है, लर्निंग भी होती है, बॉन्ड का एक क्राइटेरिया है। बाकी आप अगर एलिजिबल हैं देन गो फॉर इट, क्योंकि आगे आने वाले एग्जाम्स भी हैं बहुत सारे जुलाई ऑनवर्ड्स, तो आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। और मैं ये भी बोलूंगी कुछ लोग देते हैं एग्जाम्स, एक ट्राई करने में भी कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि यही पैटर्न आपका बैंकिंग में भी रहता है, तो एक तरीके का एग्जाम बिफोर एग्जाम भी रहेगा ये, राइट, ठीक है। हाँ, NICL AO तो आपका बाद में ही होगा, राइट, समझ में आया सबको? तो यही इंफॉर्मेशन थी गाइस, और भी ये आप देख लो डिटेल में, लास्ट डेट है बट कुछ आवर्स अभी भी बाकी हैं जिसको फिल करना है, फटाफट से कर लें। और एक इंफॉर्मेशन जो सबसे ज्यादा जरूरी मुझे आपको देनी है वो है टेस्टबुक के जो कोर्सेज हैं, हम नए बैचेस जो हैं IBPS Clerk का और RRB Clerk का स्टार्ट करने वाले हैं 15 से। और अभी आज बहुत ही अमेजिंग सेल है क्योंकि ईद ऑफर है, तो आपको जो परचेज करना है वो ये है बैंक और इंश्योरेंस सुपर पैक। इस सुपर पैक को अभी आप परचेज करेंगे तो इसमें एक्स्ट्रा डिस्काउंट है, सेल लाइव है, ठीक है, ये आप ले सकते हो। और भी ज्यादा डिस्काउंट आ गया है आज, राइट। तो अगर आपको ईद सेल ऑफर अगर आपको अप्लाई, हाँ अगर आप कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं, आपको यहाँ पे सारे ही कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है, सुपर पैक में। तो कोड है harshita, H A R S H I T A, R R B, IBPS Clerk, सारे ही हम इसमें आपको कोर्सेज का एक्सेस देंगे। 848, सिर्फ 848 रुपीज में आगे सारे आने वाले exams, RRB, PO, IBPS Clerk, descriptive English, everything included है। तो 848 रुपीज में ये सुपर पैक ले लीजिए, कोड है harshita, H A R S H I T A. तो मैंने आपको बता दिया super pack bank and insurance में जाके आपको ये कोर्स खरीदना है। ये पूरा आपको सुपर पैक यहाँ पे दिया जाएगा, ये देख सकते हो आप, banking and insurance super packs. Books के साथ भी ऑप्शन है, कई लोगों को प्रैक्टिस के लिए बुक चाहिए होता है तो वो भी अवेलेबल है। I hope this was useful. अब जल्दी से फॉर्म फिल कर दीजिए अगर आप एलिजिबल हैं OICL AO के लिए, और तैयारी करिए, ठीक है। सिलेबस इज कॉमन, ओके, जैसे होता है बाकी एग्जाम्स में, बट टेक्निकल नॉलेज जो आपको ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपने पढ़ी है उसी से ही आपका टेस्ट होगा, राइट।
हम्म। अच्छा, ऋतिक का क्या सवाल है देखते हैं। मॉक्स अपडेट नहीं हुए हैं अभी, जैसे ही बेटा नोटिफिकेशन आता है तो न्यू मॉक्स आ जाते हैं ऋतिक, ठीक है। हाँ ऑब्वियसली आशीष, प्रोबेशन पे सैलरी क्यों नहीं देंगे ये बताओ? आप ट्रेनिंग तो ले रहे हो बट उन्हीं का काम भी तो कर रहे हो ना, तो ऑब्वियसली हमेशा प्रोबेशन पे ऑब्वियसली बात है सैलरी तो मिलेगा ही, सैलरी अच्छी भी है इसमें, तो सैलरी मिलेगा प्रोबेशन पीरियड पे। बॉन्ड का है कि बॉन्ड उन्होंने बोल दिया है फोर इयर्स को आप फोर इयर्स तक आपको रहना ही है, वन ईयर प्रोबेशन का इंक्लूड करते हुए प्रोबेशन के बाद भी, तो ट्रेनिंग और लर्निंग तो डेफिनेटली बहुत अच्छी रहेगी। ओके, इंश्योरेंस सेक्टर में अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो डेफिनेटली प्रोबेशन पे आपका पे तो दिया ही जाएगा, सैलरी दी ही जाएगी। लास्ट डेट है गाइस आज, ठीक है, थोड़ा सा लेट इन्फॉर्म कर दिया शायद, बट कुछ आवर्स हैं अभी भी, फॉर्म फिल कर लीजिए। नोटिफिकेशन हमने कवर किया था, बट हाँ आज भी किसी के दिमाग में डाउट था तो मैं बता दूं कि इस तरीके से है बॉन्ड वाला इशू, या फिर सारी चीजें देखो, ग्रोथ है, बॉन्ड है, सैलरी है, तो येस और नो ऐसे आपको बॉक्स टिक करना पड़ेगा आपके लिए क्या सूटेबल रहेगा, ठीक है। एलिजिबल हैं तो ज्यादा सोचना पड़ेगा कि एलिजिबिलिटी तो है, तो ये अपॉर्चुनिटी जाने दें कि नहीं जाने दें। हाँ, तो कई लोगों का गोल होता है कि हमें S B I P O में ही वर्क करना है, उसी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो फिर जाने देते हैं। बट आप लोग कई साल से प्रिपेयर करो, आपको पता है कि इस तरीके का पैटर्न आता है बाकी एग्जाम्स में भी, तो इतने पता है, क्लियर क्लैरिटी है, तो definitely use this opportunity, right. चलिए, कोई और क्वेरी, कोई और डाउट तो पूछ लीजिए गाइस। बाकी मैं यही बोलूंगी कि थोड़ा सा आप अगर यहाँ पे टेस्टबुक पे ज्वाइन करेंगे और थोड़ा सा आप फोकस कर लें, जुलाई ऑनवर्ड्स पूरा एग्जाम साइकिल है, तो बैंक और इंश्योरेंस का सुपर पैक आज चीपेस्ट प्राइस में मिल रहा है 848 में, जिसमें प्री मेन सारे सेक्शंस, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश, गाइडेंस सब कुछ अवेलेबल है। तो कोड यूज करना है आपको टेस्टबुक पे, harshita, यहाँ पे अप्लाई कूपन का ऑप्शन आता है, यहाँ पे harshita लिखेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा एट फोर्टी एट रुपीज में एट मंथ्स के लिए, ठीक है। मॉक टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट सब इंक्लूडेड रहेगा इसमें, राइट। और भी कोई क्वेरी हो तो मुझे आप टेलीग्राम पे पिंग करना, harshita मैम टेस्टबुक मेरा टेलीग्राम चैनल है, do join that for all the updates. Thank you.
शायद ये ईद भी फीकी ही निकल जाएगी। सरकारी नौकरी मिल जाती तो भाई को भी अच्छी परवरिश दे पाता, पर इस महंगाई में कहाँ जाएं कोचिंग करने।
ईद मुबारक भैया, मैं देख रहा हूँ बहुत दिनों से आप कोचिंग को लेकर बहुत परेशान हो, तो लीजिए मैं आपके लिए कोचिंग ले आया।
कहाँ से लाए इतने सारे पैसे?
भैया आपने जो ईदी दी थी ना।
मतलब तूने ईदी के सारे पैसे मेरी कोचिंग में उड़ा दिए?
नहीं भैया, सारे पैसे नहीं उड़ाए हैं, टेस्टबुक ने हमको ईदी दी है।
मतलब?
मतलब ईद के मौके पे सुपर कोचिंग दे रहा है सभी कोर्सेज पे डिस्काउंट, यानी टेस्टबुक की तरफ से सभी एस्पिरेंट्स को ईदी।
जी हां, इस ईद के मुबारक मौके पर टेस्टबुक लेकर आया है टेस्टबुक की ईदी, जहां पर सभी सुपर कोचिंग पर मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और ऑफर का लाभ उठाइए।